Hello everyone welcome back to my channel fun and fashion so today I am going to review the Jacqueline Hill palette by Moppy आज की वीडियो में मैं आपके साथ share करने वादी the Jacqueline Hill palette by Moppy योप आईशेडव पैलेट है but out of packaging ये एक original eyeshadow palette से similar match है so आप देख सकते हैं जैसा original palette में यहाँ पर पीछे mention होता है same same वही mention है and यहाँ पर फोर्स यहाँ पर फ्रंट पर the Jacqueline Hill palette by Moppy mention होगा है but ये एक dupe palette है and मैं यहाँ पर कोई dupe palette को pronounce नहीं कर रही हूँ या इसको बुरा नहीं कर रही हूँ मैं सिर्फ इतना कहने चाहती हूँ ये एक out of packaging एक दम original palette है but inner packaging it's not original ये एक dupe eyeshadow palette है I hope आपके लिए वीडियो help रहेगी तो please मेरी वीडियो को लास तक गरूर देखना तो चलिए अब हम बात करते हैं इसकी packaging की ये similar white color की packaging में आता है just यहाँ पर लिखा हूँ है the Jacqueline Hill palette by Moppy and पीछे ये mention है so जैसा कि मैंने YouTube में वीडियो में कई सारी वीडियो में देखा था कि dupe eyeshadow palette की packaging में पीछे यहाँ पर कुछ ingredients and notes लिके होते हैं जो किसमें है नहीं यहाँ पर same original palette की तरह यह same packaging है and आप देख सकते हैं इसकी packaging बिल्कुल white color की and plain और बहुत ही जादा similar है बहुत क्यूट सी packaging है इसकी and and यह simple cardboard के packaging में है तो अब हम बात करते हैं इसकी inner packaging के and इसकी packaging same out of packaging की तरह ही इसकी inner packaging है जहां पर mention हुआ है the Jacqueline Hill palette by Moppy and इसके पीछे Moppy X Jacqueline Hill and इसकी packaging बहुत ही cute सी and बहुत ही प्यारी है like a diary packaging यहां पर एक magnet यहां पर यह magnetic से attach है similar और बहुत cute packaging है चलिए अब हम इसको अंदर से open करते हैं palette is dedicated to all my loving subscriber उन्होंने यह अपने loving subscriber के लिए message लिखा है जो कि same ऐसे ही original packaging में mention है अब हम बात करते हैं इसकी यहां से packaging grey color में है और बाहर से totally सारी की सारी white color की packaging में है तो अब हम बात करते हैं इसके shades की इसमें हमें 35 shades मिल रहे हैं जिसमें की 17 shades shimmery है और बाकी के सारे match shades है यहां पर यह brown shades दी हुए है जो कि as a bronzer भी use हो सकते हैं यहां पर है यह white shade जिसे हम as a highlighter भी use कर सकते हैं यह shimmery shades है तो आप देख सकते हैं यहां पर हमें बहुत सारे colorful eye shades दी हुए हैं जो कि बहुत ही प्यारे और बहुत ही अच्छे colors हैं तो इसके pan भी काफी ठीक ठाक से हैं नहीं जादा बड़े हैं और नहीं जादा छोटे हैं यह बहुत ही जादा quantity में हमें बहुत अच्छा palette मिल रहा है इसकी pigmentation भी बहुत ही जादा अच्छी है अच्छी शीमरी shade को कुछ shades की pigmentation दिखा देती हूँ यह बहुत ही अच्छा eyeshadow palette है आप इसे बाई कर सकते हैं सो आप इसकी pigmentation देख सकते हैं कितनी जादा amazing इसकी pigmentation है एंड हम बात करते हैं black shade बहुत ही जादा प्यारा shades है and I love black आप देख सकते हैं इसकी pigmentation भी बहुत ही जादा अच्छी है यह थोड़ा सा fall out होंगे लगाते हैं बट इस ओके pigmentation इस वाउ सो अब हम बात करते हैं इसकी match shades की जो की थोड़ा chalky and powdery है सबसे जादा यह वाला shade बहुत ही जादा chalky है यह बहुत ही जादा chalky है आप देख सकते हैं यह कितना जादा fall out हो रहा है तो चलिए मैं आपको इसका maroon shades जिखाती हूँ इसमें काफी सारे maroon shades यह हुए है same से ही color है तीनो because यह तीनो ही matte shades में maroon shades यह हुए है and यहाँ पर हमें काफी सारे bronze bronzer color दी हुए है and then यहाँ पर है यह shimmery shade जो की golden or copper है बहुत ही जादा अच्छा है मैंने जैब इसको buy की थी यह just 500 रुपीज की थी and अब यहाँ पर यह आपको 350 या 300 के around अराम से मिल जाएगी यह बहुत अच्छा eyeshadow palette है आप चाहें तो इसे buy कर सकते हैं link में description box में provide कर दूँगी so यह थी मेरी आज की video अगर आपको मेरी video पसंद आई है तो make sure मेरे चैनल को subscribe कर देना and मेरी video को like करना मर कोईगेगा झाल